जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज 6 मार्च है और आज 6 मार्च के दिन बुध का राशि परिवर्तन होने वाला है। आज बुध मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे, जहाँ पहले से ही गुरु बृहस्पति और सूर्य देव मौजूद हैं। तो बुध का ये गोचर एक तो बुधादित्य राजयोग का निर्माण करेगा, दूसरा गुरु और सूर्य के साथ मिलकर त्रिग्रही योग का निर्माण करेगा और ये जो बुधादित्य योग होगा ये 15 मार्च तक होगा। उसके बाद 31 मार्च तक बुध यहीं इसी राशि में रहने वाले हैं गुरु के साथ। तो ये जो बुध का गोचर है ये तुला राशि और सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा, उनको अपने अगले 25 दिनों में किस तरह के लाभ देखने को मिलेंगे, ये हम इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो बुध जो हैं उनको राजकुमार का दर्जा प्राप्त है सभी नवग्रहों में, और ये बुद्धि के कारक ग्रह हैं, गणित के हैं, तर्क, संवाद, चतुरता, इन सभी के कारक ग्रह माने जाते हैं। बुध व्यक्ति को बुद्धिमान तो बनाता ही है और शारीरिक रूप से सुंदर भी बनाता है। और जो जातक तर्क संगत होता है ना और विजयी होता है, उसका बुध बहुत मजबूत होता है कुंडली में। और जिनकी वाणी बड़ी कमाल की होती है उनकी भी कुंडली में बुध बहुत प्रभावशाली होते हैं। तो इनका प्रभाव तुला और सिंह पर कैसा होगा चलिए जानते हैं। पहले बात करेंगे तुला राशि की, उसके बाद सिंह की। तुला राशि के लोगों के लिए बुध बारहवें भाव यानी कि व्यय भाव, यात्रा का भाव और साथ में नवे भाव यानी भाग्य और धर्म के भाव के स्वामी हैं। दोनों ही बहुत अच्छे हैं और इस समय पांचवें भाव में गोचर करेंगे। पांचवा भाव मनोरंजन से जुड़ा है, शिक्षा से जुड़ा है, प्रेम से जुड़ा है, इन सभी चीजों से जुड़ा हुआ है। तो पंचम भाव में तुला राशि के बुधादित्य योग का निर्माण होना आपके लिए बहुत मजबूत स्थितियाँ बना रहा है। अगर आप कार्यक्षेत्र में देखें तो आपके कार्यक्षेत्र के दृष्टिकोण से ये अवधि उन लोगों के लिए बहुत अच्छी है जो मीडिया के क्षेत्र से जुड़े हैं, थिएटर के क्षेत्र से जुड़े हैं, पत्रकारिता के क्षेत्र से जुड़े हैं या फिर अभिनय के क्षेत्र में काम करते हैं। तो उन लोगों को इस दौरान, इन 25 दिनों के दौरान अपने कार्यक्षेत्र में अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका मिलेगा, अपनी क्षमता प्रदर्शित करने का बहुत अच्छे अवसर प्राप्त होने वाले हैं। दूसरी तरफ जो नौकरी करते हैं वे अपने कार्यक्षेत्र में अपने कौशल में विकास कर पाएँगे, अपने ज्ञान में वृद्धि कर पाएँगे और अपने हर कार्य की तरफ प्रयास करते हुए नजर आएँगे। आपके अंदर अपने कौशल में सुधार की भावना देखने को मिल सकती है। लोग बड़े सहयोगी होंगे आपके। आपके वरिष्ठ अधिकारी हैं, आपके वरिष्ठ प्रबंधन है, वो भी आपके लिए काम की, आपके काम की प्रशंसा करेंगे, आपकी मेहनत को देखेंगे। इसके अलावा इस दौरान आप अपने कार्यक्षेत्र में समस्याओं को खोजने और उन्हें नए तरीके से हल करने में भी सफल रहेंगे, यानी बुद्धि कमाल की होगी, बुद्धि का बहुत ज्यादा उपयोग करने वाले हैं।
और यही कारण होगा कि आपकी पदोन्नति के भी प्रबल योग बनेंगे। तो बुध का जो ये गोचर है, आपके कार्यक्षेत्र के लिए बदलने वाला, आपके कार्यक्षेत्र को बदलने वाला साबित होगा। शिक्षा के दृष्टिकोण से देखा जाए तो तुला राशि के लोगों के लिए बहुत ही शुभ है। जो उच्च शिक्षा के इच्छुक हैं, अच्छे एडमिशन पाना चाहते हैं अच्छे संस्थान में, उन्हें इस दौरान सफलता मिलेगी। साथ ही जो छात्र पढ़ाई के लिए विदेश जाने की योजना बना रहे हैं तो उनको भी सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। व्यक्तिगत रूप से देखें तो प्रेम संबंध मजबूत होगा। जो किसी रिश्ते में है और दूरी बनाए हुए हैं, यानी कि आप विशेष रूप से अलग अलग रह रहे हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा समय साबित होगा, एक साथ रहने का मौका मिलेगा। आपके रिश्तों में इस दौरान एक नई ऊर्जा देखने को मिलेगी। इस अवधि में आप अपने साथी के साथ अच्छा समय बिताने के लिए बहुत सी यात्राएँ भी करेंगे। अगर आप विवाहित हैं तो आप अपने संबंधों को बड़ा मजबूत बनाएँगे। बच्चों के साथ, अपने माता पिता के साथ बहुत अच्छी बॉन्डिंग रहेगी। इस अवधि में आप अपनी भावनाओं, संवेदनाओं, इन सभी को साझा करेंगे और पिता के साथ बड़ी अच्छी बॉन्डिंग होगी। हर स्थिति में, हर परिस्थिति में आपको अपने बड़ों का मार्गदर्शन प्राप्त होगा और उनके मार्गदर्शन से आप आगे भी बढ़ेंगे। ये गोचर आपके लिए बहुत उत्तम है। धर्म कर्म के प्रति आस्था बढ़ेगी, अध्यात्म की तरफ रुझान होगा और आप किसी तीर्थ पर भी जा सकते हैं या किसी ऐसी जगह पर जहाँ बड़ी शांति हो, वहाँ जाकर आप बहुत एक अनुभव होता है ना, बहुत अच्छा अनुभव करना, एक बहुत अच्छा अनुभव आप कर पाएँगे। तो बुध का तो गोचर अगले अगले 25 दिनों तक आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अब बात करेंगे सिंह राशि की। तो सिंह राशि के लोगों के लिए बुध धन का ग्रह है और दूसरे भाव धन और परिवार के भाव ग्यारहवां भाव, दोनों ही भावों का स्वामी और दोनों ही धन से जुड़े हुए हैं। और यहाँ सातवें भाव में गोचर करेंगे जो आपकी साझेदारी को दिखाता है, विवाह के दिखाता है। तो ये जो गोचर है ये कई तरह के शुभ परिणाम लेकर आया है। पहले व्यावसायिक रूप से देखें तो ये अवधि आपके नए उद्योग में शामिल हुए लोगों के लिए बहुत फलदायी होगी। आपका उद्योग बड़ा अच्छा चलेगा। आप अपने कार्यक्षेत्र या बाजार में स्वयं के लिए एक सुरक्षित स्थान बनाने में सफल होंगे, यानी अपनी एक अलग पहचान बना पाएँगे, अपनी एक अलग जगह बना पाएँगे। मार्केट में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी, प्रसिद्धि फैलेगी, अपने व्यवसाय को बहुत अधिक फलदायक बनाने में जो आपकी मदद करेगी। अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा जो जातक पेशेवर रूप से मुकदमेबाजी के क्षेत्र से हैं, बैंकिंग के क्षेत्र से हैं, अकाउंटेंसी के क्षेत्र से हैं, मार्केटिंग के क्षेत्र से हैं, तो इस अवधि में आप अपने पेशे में जीवन में नई ऊंचाइयों को छूने में सफल होंगे। बहुत अच्छे हैं आपके लिए योग। संभावना है कि इस दौरान आप अपने व्यवसाय की तरक्की के लिए कुछ यात्राएँ भी करें और यात्राएँ करनी आपके लिए बहुत अच्छी होंगी, जो भविष्य में अच्छे लाभ देकर जाएँगी। सिंह राशि के वे जातक जो किसी भी तरह की साझेदारी में काम करते हैं, व्यवसाय करते हैं, आप इस दौरान अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए कुछ रणनीतियाँ तैयार लेकर हो, तैयार करते हुए नजर आएँगे और उन्हें काफी फलदायक परिणाम भी मिलेंगे। प्रबल योग बन रहे हैं आपके लिए अच्छी लाभ कमाने के। व्यक्तिगत दृष्टिकोण से देखा जाए तो जो विवाहित लोग हैं उनके संबंध और अधिक मजबूत होंगे अपने जीवन साथी के साथ। दोनों के बीच में प्रेम बढ़ेगा, नजदीकियां होंगी और यहाँ आपका जो निजी जीवन है वो बड़ा सुखद होगा। आप हर छोटी से छोटी बात, हर बड़ी से बड़ी साथ अपने जीवन साथी के साथ साझा करते हुए नजर आएँगे, जिससे आपसी समझ बढ़ती है, एक मजबूती आती है रिश्ते में। और आपका व्यक्तिगत जीवन काफी हंसमुख, काफी खुशहाल बनने का योग है। परिवार के साथ कहीं बाहर घूमने जाने की भी प्रोग्रामिंग कर सकते हैं और तय करेंगे कि इस यात्रा के दौरान आप अपने परिवार के साथ अच्छा खासा समय बिता सकें। इसके अलावा जो अकेले जीवन व्यतीत कर रहे हैं वो इस दौरान अपने परिवार मित्रों की मदद से किसी नए रिश्ते से जुड़ सकते हैं। शादी विवाह के योग है। सामाजिक दायरा आपका बहुत बढ़ेगा, नए दोस्त बनेंगे, नए लोगों से जान पहचान होगी, कुछ आरामदायक, कुछ आनंदमयी यात्राएं होंगी। कह सकते हैं कि आपके आसपास का माहौल काफी खुशहाल रहने वाला है, जो आपको और अधिक खुशहाल करने वाला है। तो ये जो आगे आने वाले 25 दिन है ये बहुत महत्वपूर्ण है। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं, हर खुशी को दिल से महसूस करें, सुकून को दिल से महसूस करें। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।